आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ deployed eukaryotic cell के okay which processes कितने base pairs जिसके पास है 2.4 into 10 की power 6 base pairs उस cells के पास है उसके nucleus में तो हमें पताना है कि इतने base pairs से कितने nucleosomes होंगे ठीक है ना तो हम बात करते हैं nucleosomes की कि nucleosomes क्या होते है nucleosomes असल में क्या होते है ये एक bowl like structure या bead like structure हम कह सकते हैं ये एक bead like structure होती है जिस पे क्या होता है हमारा DNA से चारो तरफ लिप्टा होता है तो nucleosome के उपर अगर हम nucleosome की definition की बात करें तो nucleosome वो body होती है जिसके उपर negatively charged नेगिटिवली चार्ज्ड डीन ने रैप्ट होता है किसके उपर negatively charged डीन ने रैप्ट अराउंड किसके अराउंड रैप होता है अराउंड पॉजिटिव चार्ज्ड पॉजिटिव चार्ज्ड स्टोन ओक्टामर जो हमारे स्टोन प्रोटीन्स होते है उनके चारो तरफ लिप्टा हुआ negatively charged DNA तो उस structure को हम क्या कहते है nucleosome कहते है nucleosome के तो हमारे जो हिस्टोन प्रोटीन्स है तो उनके चारो तरफ क्या लिप्टा होता है ऐसे negatively charged DNA लिप्टा होता है ठीक है तो यह हमारा बना दे nucleosome अगर हम बात करें nucleosome के चारो तरफ कितने base pairs लिप्टे होते है तो एक अंदाजन हमारा 200 base pairs जो है वो किसके चारो तरफ लिप्टे होते है एक nucleosome के चारो तरफ तो अगर 200 base pairs से हमारा एक nucleosome बन रहा है nucleosome बन रहा है तो इस number of base pairs से हमारे कितने nucleosome बनेगे तो सिंपल सा हम क्या लगाएंगे एक डिवाइड लगाएंगे 2.4 को 2.4 एंटो 10 की बार 6 बेस्पेर्स को हम 200 बेस्पेर्स से डिवाइड करेंगे तो जो हमारा आंसर आएगा वो सम्वेर अराउंड 12,000 नुकलियोजोमस आएगा तो हमारे कितने नंबर अफ नुकलियोजोमस होंगे 12,000 नुकलियोजोमस होंगे थैंक यू